अध्यक्षी, अपनी मुद्दे की बात कहने से पहले मुझे लगा कि दिल्ली के जो एक बटा चौथाई मुख्यमंत्री हैं, वो कहानिया सुनाते हैं, तो मैं भी आज एक शीश महल में रहने वाले नवाबजादे की कहानी दिल्ली की जनता को और देश की जनता को सुनाना च चाहती हूं, क्योंकि मुझे लगता है कि यहां इस जगा पर बैठे वे, संसब में बैठे वे, बहुत से लोग हैं, चायद अन्भिग्ये हैं इस कहानी के बहुत सारे रहस्यों से, और जिसमें ये रहस्य है कि एक आम आदमी का नाम और वेश भूशा धारन करते करते, कोई शीश महल में रहने वाला नवाबजादा कैसे बन गया, और वही कहानी इस बिल के मूल में है, और वो कहानी है कि एक व्यक्ति जो खड़ा होके कहता है कि मैं गारी नहीं लूँगा, बंगला नहीं लूँगा, ये नहीं लूँगा, वो नहीं लूँगा, 53 करोड का गोटाल का बजट है 6,000 करोड से उपर का बजट डिल्ली के फ्लट डिपार्टमेंट का है उसकी मीटिंग जब 21 तारीक को रखी जाती है तो ये नवाबजादे वहां पहुचते नहीं कहते हैं मैं और राजनीतिक गति विदियो में राजस्थान में उपस्थित हूं तो आप इसको ब उसमें कहा जाता है कि मेरे जगा पर मेरे विहाब पर आतिशी मरलेना इसको अटेंड करेंगी आतिशी मरलेना जो दूसरी मंत्री हैं वो भी नहीं पहुचती तीस तारीक को और उस तारीक को बढ़ा कर चे तारीक को कर दिया जाता है जब दिल्ली के अंदर कम पानी पर बाड़ा जाती है, दो साल से डेली फ्लाट कंट्रोल डेपार्टमेंट की मीटिंग ही नहीं हुई, और जब 3 लाक यूसेक के आसपास पानी छोड़ा गया, दिली में बाड़ा गई, 8-8 लाक यूसेक पानी दिली में छोड़ा गया, तब बाड़ नहीं आई, ये बात मैं ने कहा एक चौथाई मुख्य मंत्री, क्योंकि पहले तो आधी ताकत कोट नहीं मान लिया, कि law and order, land, all these issues will go to central government, ले देके एक विशे भचा था, जिसके उपपर सारा जगडा है, सारा मामला फसा, services के उपपर, और जब services की बात आई, तो services क्यों आवश्यक हुई, मेरे से पूर्व में बोलने वाले मेरे अन्यदल के मित्रों ने कहा, कि interpretation का अधिकार सिरफ सुप्रीम कोट को है, अगर हम सब मानते हैं कि interpretation का अधिकार सुप्रीम कोट को है, तो सुप्रीम कोट ने ही अपने निर्ले में टै किया है, कि दिल्ली जो है, वो union territory का अधिकार रखत वो स्टेट नहीं है और यूनियन टेरिटरी चाहे दिल्ली हो या पॉंडिचेरी हो सेंटर का उसमें अधिकार है और जब विल ओफ दी पीपल की बात आती है तो प्रेजिडेंट ओफ इंडिया से बड़ा तो विल ओफ दी पीपल कोई और रेप्रेसेंट नहीं करता प्रधा या दिलाना चाहती हूं या बैठे वे सब लोगों को पूरे देश की रिक्वाइर्मेंट कोउइट से पहले ऑक्सिजन की 972 मेट्रिक तन थी पूरे देश की जो लिक्वेड अक्सिजन की लिक्वेड मेडिकल उक्सिजन चाहिए होती थी लमो की कोविड आया भाह साहब ने एक तो अस्पताल नहीं बनाया, किसी की कोई मदद नहीं की, बोजन की विवस्था नहीं की, कोई काम नहीं किया, और ले देकर क्यूंकि दिल्ली कापिटल सिटी है, पूरा देश और अंतराश्य विवस्थाओं की निगा यहां लगी रहती है, तो केंद्र सरकार को कूद नहीं पड़ेगा, आप कैसे कह सकते, कि सांसत काम नहीं करेंगे, सांसत दिचारे इंटर्वीन नहीं कर सकते, लेकिन उनके उपर रिस्पॉंसिबिलिटी निश्चित की जाती है, जब रिस्पॉंसिबिलिटी निश्चित की जाती है, तो केंद्र सरकार ने सुप्रीम कोट में कहा कि 932 मेट्रिक टन दिल्ली के लिए बहुत अधिक है हम इतनी चिरफ दिल्ली को नहीं दे सकते पुर्वोत्तर के राजियों से जहां पर iron and steel manufacturing होती है वहां से oxygen को काट करके लाना दिल्ली और आप अंदाजा लगाएं कि केंशरकार ने क्या कुछ नहीं किया cryogenic tankers हवाई जहाज, train, सब कुछ लगाकर oxygen लेकर आए और लाकर दिल्ली के border पे oxygen खड़ी कर दी बोला जी बताइए कहां बेजनी है तो उसकी विवस्था थी इनको पता नहीं था कहां बेजनी है और जो private अस्पतालों की अपनी विवस्था थी oxygen लाने की करीदने की उसको तहस्नेहस करक इन्होंने सरकारी अस्पतालों में वहाँ पर बेज़ जहाँ पर कोई विवस्था कड़ी नहीं की थी दिल्ली के अंदर जब medical चीजों की विवस्था की बात आती है तो aims केंदर सरकार चलाती है सफदरजंग केंदर सरकार चलाती है लेडी Harding, लेडी Irwin सब केंदर सरकार च दिल्ली को दिया है तो अब आप पूछते हैं कि दिल्ली के अंदर केंदर का हस्तक शेप कैसे दिल्ली के अंदर केंदर के हस्तक शेप के बिना दिल्ली चली नहीं सकती क्योंकि शीश महल में रहने वाले नवाब जादे में थाड़े 13,000 करोर रुपिया सिरफ holding poster के उपर ख फोन लगाते हैं दिल्ली सरकार को फोन नहीं लगाते हैं सतर हजार करोर का घोटाला जल बोर्ट में होता है तो उसकी जवाब दे ही किसी की नहीं होगी इस act के इस बिल के मूल में जो भावना है वो भावना यही है कि एक व्यक्ति सब ने जिम्मेवारियों की और तमाम ची प्रेटर हो चाहे लेजिसलेटिव असेम्बली से मले हो चाहे एंपीज हो सबके जवाब दे ही अपने लोग तंत्र में बैठे वे व्यक्ति के प्रती है और यहां पर अपनी सब चीजों से हाथ जोड़ कर कह देना कि भाया केंडर की सरकार काम नहीं करने देना चाहती हम त एक रापिड रेल ट्रास्पोर्ट सिस्टम के लिए इनके पास 400 करोड रुपया नहीं है तो कौन काम नहीं करने दे रहा एक तरफ कहते हमने इतने स्कूल बना दिये कैंसरकार के खड़ेवे कॉलेजिस और स्कूल्स वो कैंसरकार ने बना के दिये 300-300-500-500 करोड कैंसरकार लगाया जाके अपनी फटी टांके आ जाते हैं तो अब यह सब अगर केंसरकार करेगी तो काम करवाने का अधिकार भी उसके पास है और इसके मूल में असली कहानी शीश महल की कहानी है असली कहानी विजिलेंस और नॉन विजिलेंस रिलेटेड माटर्स की कहानी है असली कह तो मैं यार दिलाना चाहती हूं कि 90 बार 356 को इस्तेमाल करके चुनवी हुई राजे सरकारों को जिन लोगों ने डिस्मिस किया वो constitutional morality की बात ना करे तो बेहतर है और ये बात अरे ED एक मिनिट एक मिनिट शांत रहो तुम्हारे घर ना ED आजाए नहीं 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 अरे मजाग की बात है मजाग की बात है एक मिनिट एक मिनिट सर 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 मैं जो कहना चाहती हूं tools of governance tools of governance की यहाँ पर लोग violate करकर के देश का पैसा बाहर ले जाते रहेंगे और ED काम नहीं करेगा आप देश की जंता को चूना लगाते रहेंगे और CBI काम नहीं करेगी आप गुंड़ागर्दी करते रहेंगे दिल्ली के अंदर अगर Donald Trump जैसा व्यक्ति आता है तो rights करेंगे और police काम नहीं करेगी क्या ऐसी व्यवस्थाप चाहते हैं अर अल्टिमेटली ये सब tools of governance हैं और tools of good governance अगर इस्तिमाल नहीं होते इसका मतलब आप रश्टा चाहरी हैं क्योंकि ये tools आप नहीं इस्तिमाल कर रहें और आज जब दिल्ली की बात आती है जब इस particular enactment की बात आती है तो मैं इस enactment में एक चीज याद दिलाना चारी हूँ क्योंकि मैंने कहानी शुरू की थी शीश महल में रहने वाले नवाबजादे की तो शीश महल में रहने वाले नवाबजादे कहा कि 370 पेज मेरे पास है शीला दिक्षिद जी के खलाफ जिनोंने ब्रश्टा चार किया है और जब वो खुद मुख्यमंत्री बने तो वो 370 पेज तो खो गए उन 370 पेज का तो हिसाब किताब के ही आया नहीं और आज विडंबना देखिए उनी के हाथ पैर जोड़े जा रहे हैं उनी के साथ अलाइंस की जा रही है उनी के साथ गठ बंदन किया जा रहा है ताकि ब्रश्टा चार को कैसे रोकने की बजाए कैसे बढ़ावा मिलता रहे और कानूनी विवस्था और जैसे मैंने पहले क कि कोई बिमारी होती है तो थोड़ा लाचार कर देती है पर लाइलाज तो नहीं होती इसी तरीके से समविधान के अंदर लाइलाज कुछ भी नहीं है अगर बिमारी पैदा होगी तो उसका इलाज भी होगा और खास तोर पे दिल्ली के अंदर जिन्होंने डेंगू की बिम सारी फैलाने का काम किया, काम नहीं करने का काम किया, इलाज तो होगा ना उसका भी, और ये उसी का इलाज है, आप अंदाजा लगाएए, मैं बार की बात बार बार लेके आ रही हूँ, बार की बात में साड़े छे हजार करोर रुपिया, फ्लट डिपार्टमेंट का खर्च ह हो जाता है, 250-260 लोग उसमें काम करते हैं और जब बात की जाती है, तो हृयाना ने नहीं किया, उसके बीच पंजाब आता नहीं, हिमाचल ने काम नहीं किया, बाकी सब ने काम नहीं किया, ये बहुत खास है, इन्होंने काम किया, और फाइनली, जब उसमें military को इंगेज क आर्मी के गोताखोरे लगते हैं, तो लास्ट लाइन, पहले होता है, 20 गटे लगातार काम करने के बाद में, आज वो बराज के गेट कुղे, और वो बराज के गेटों से सक्शन पंप लगाके, कम्परेसर लगाके, हमने वाले काम करेको हटा रही हैiman को सब्लके कि से घर, तो लगा रहे थे पाने हुए तो यही कारण है कि इस Act को लाना पड़ा और Services में जब ले के आए तो Services में लाने के पीछे इससे पहले अपने मेरे कुछ मित्रों ने कहा है मैं उसका जवाब देना चाहती हूँ इन्होंने कहा कि यह targeted legislation है malicious legislation है तो जिन्होंने यह दो शब यूज किये है targeted और malicious मैं उनको बताना चाहती हूँ कि यह purposeful legislation है और वो भी एक concept होता है legislation को बनाते हुए कि for achieving the purpose and what is the purpose? The purpose is to strike a balance between domestic politics or domestic needs and national needs because Delhi is a capital city where balance needs to be kept between the local as well as national and international requirements because we are a capital city. So it is a purposeful legislation to achieve the balance between two methods of governance. The second aspect, the second aspect has been that throughout there have been misstatements by lawyers, by practicing lawyers, by repeatedly saying that India is a federal structure, federal structure, federal structure. Either they have not read or they are misleading. I will go by the second, that they are misleading, misstating and misquoting. India is a quasi-federal structure which is what constitution demarcates. India is not federal. The centre will always have a primacy, otherwise to govern a complicated state, as complicated as India is, as diverse as India is, will not be possible. That's why the Parliament of India, the centre government of India has been given the primacy even in the constitution and this parliament has every business, every right to correct the wrong and bring the right law. The next thing, concept of states will be power and responsibility. I am purposely addressing what the arguments have come from the other side. So power and responsibility. I would say, if a person, by whichever method, has come to power and becomes irresponsible, will the Parliament, will the Parliament, I am so sure, I am so sure, will of the people, we have also seen ballots being rigged. So don't tell me, whichever, you don't understand. We also understand how panchayat elections have been conducted in West Bengal. So don't tell me all this. I think people of this country are mature enough. So when power rests with people who act irresponsibly, will this Parliament not have the power to correct that wrong and tell people what their responsibility is to make people answerable to the very people who have elected you. So the answer is power and responsibility. The balance needs to be struck and that balance is what this legislation is seeking to address. Unaccountable, irresponsible. I mean, these are the words used. So I would go by that, that somehow the power structure in Delhi has been unaccountable and irresponsible by the manner in which the neutral bureaucracy has been dealt with. I do not know, I mean, I can only quote a great example of our own Prime Minister. When he was the Chief Minister of Gujarat, and we know how all kinds of cases, fake cases, etc. were made and how those Chief Secretaries used to be appointed by the central government, did they beat them up? Did they take them to a corner? Did they assault them? Answer is no. You don't do that. You battle it out in the court of law. You battle it out by the method which is prescribed by law. But here, here, the Chief Secretary, here the bureaucracy had been put under immense pressure to do the wrong. Arvind Kumar, a person, a bureaucrat, working with the office of Deputy CM, is a witness in the case of Sharab Ghotala. Sharab Ghotala में गवाई उसकी है किस तरीके से कोने में ले जाका प्रेशर किया जाता था, गलत काम करवाई जाते थे, उसका क्या कोई इलाज नहीं निकलेगा? कि आप गलत काम करवाने के लिए बिरॉक्रिसी के उपर प्रेशर बनाते रहेंगे? अभी अभी पिनाकी जी ने पढ़के बताया, judgment में excited है, 400 से उपर लोगों को आपने बिना service commission के, state service commission होता है, central service commission होता है, बिना service commission के, बिना vacancy निकाले, बिना कुछ किये, अपने रिश्टेदारों को एक-एक डेट-डेट लाग रुपे की नौकरी देदी? बाखी लोग क्या करेंगे जी? इस देश में इतने लोग बेखे हैं, जिनको नौकरिया चाहिए, काम चाहिए, आप अपनी मर्जी से सरकार चलाएंगे, उसका इलाज है, और एक सवाल इन्होंने किया, तीन साल, दस साल, अरे, एक्स्टेंशन क्योंकि वो आपके, अधनिय, अधनिय, अध्यक्षी, तीन सो सत्र, तीन सो सत्र पेज का नाम इन्हो ने लिया था, शीला जी की खिलाफ, जिस तरीके के गोटाले इन्होंने किये है, वा तीन-तीन पाच-पाच-पाच हजार पेज है, वा तीन-तीन पाच-पाच-पाच हजार पेज के लिए उसको एक्सेंशन देनी पडती है, क्योंकि इतने मोटे-मोटे गोटाले किये है, न अपमेल जब चिनली के सवावीजिस फहां कर्वीपली प्रक एंत बावकी सिंव इसलाविस से निद्टली गार्व में। पनतन के न 24 hours when the Shish Mahal Ghotala was being investigated by the vigilance department that not just that officer 70-80 officers were transferred overnight now these are the officers which were investigating the which were investigating the scam and because they were investigating the scam overnight overnight they tried to circumvent the scheme of the scheme of governance and transfer those officers thus there was a need to bring in an ordinance and after bringing an ordinance the bill has been brought in and this bill has been brought in to correct to correct the status so the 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 statutorily so why was this brought in this act has been this bill has been brought in to statutorily balance the interest of nation with the interest of union territory of delhi in administration of the capital by giving purposeful meaning to the manifestation of democratic will of the people reposed both in the central government as well as gnctd that is national capital territory region of delhi so by virtue of this what has really happened what has really happened is that a particular body national capital civil services authority has been established and this national capital civil services authority will have three members chief minister who is not just the chief minister but also the presiding officer of this committee of this authority will have a member secretary who's a secretary member secretary of home secretary of the state of of union territory of delhi is going to be the member secretary then chief secretary of delhi because he's the principal officer dealing with administrative issues what what can it do it can deal with transfers postings of fish of officials and disciplinary matters sole discretion on several matters including those related to national capital civil services summoning prorogation dissolution of delhi legislative assembly this is all what has happened now being the capital of delhi being the capital of india delhi had been administered by by the president of india directly earlier and a sui generis status was however conferred on delhi whereby it retained the union territory uh nature and with a legislature uh a lot has been quoted on 239 a entry 43 list 2 now the judgment which has been off quoted i'm reading that part so judgment says is in the absence and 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 i'm sure people familiar with uh legal procedures know that any judgment records all kinds of arguments and all kinds of facts and then it gives certain specific subject matter related uh uh statements so where it says in absence of any specific parliamentary legislation dealing with the subject of services as contained in entry 41 of list 2 of the 7th schedule specifically and in detail the honorable supreme court was pleased to pass a judgment on such and such date and whereas in view of its special status as a national capital a scheme of administration has to be formally formulated by parliamentary law to balance both local and national democratic interests which are at stake which would reflect the aspirations of the people through joint and collective responsibility of both the government of india and government of national capital territory of so this statutory balance the interest of nation with interest of union territory will give purposeful meaning to the manifestation of democratic will our constitution the formation of delhi as a union territory is unique in itself it may be remembered that every union territory is administered by the president acting through an administrator and while any ut may have an elected body it does not diminish the supreme control of the president and the parliament over them as per the constitutional scheme yes only yes yes i would like to be as कैसे होंगे कि अगर कोई conflict है तो वो मामला Lieutenant Governor के पास जाएगा और उनका word जो है वो सर्वोपरी होगा only in case of conflict. Otherwise, राय शिमारी से ये काम होगा. और राय शिमारी करने में कोई बुरा ही नहीं है जी. That is what balance is all about. And this balance of power to give जिमेवारी and to give responsibility is what this legislation is all about. अंतने में एक ही बात, एक ही बात कहकर अपनी बात समात करना चाहती हूँ. और वो बात है कि जिस तरीके से इन्होंने ये तमाम चीज़ें की हैं, Miss Administration, Miss Governance. तो ऐसे में अगर केंदर में नरेंद मोदी जी की सरकार है और जिनको इन्होंने ही चौकीदार का नाम दिया था, तो जो चौकीदार की सरकार है, वो चौकीदार तो चौकीदारी पूरी करेंगे और नवाब को भी जवाब तो देना ही पड़ेगा और जिम्मेवारी से बच नहीं सकते हैं.